नमस्कार दोस्तों, फाइनली बहुत बड़ी टेंशन अब ख़त्म हो गई है क्योंकि जियो उस चीज़ को ऑफिशियली आपके लिए लेके आ गया है। मतलब आप Jio AirFiber लगवाते हैं या जियो फाइबर ब्रॉडबैंड कनेक्शन अपने घर में लगवाते हैं, क्योंकि जियो फाइबर के लिए पहले से ही ऑप्शन आता था कि आप उस कनेक्शन को रीलोकेट कर सकते हैं, लेकिन जैसे ही Jio AirFiber लॉन्च किया गया तो हमें सबसे ज़्यादा उम्मीद यही थी कि फाइनली उन लोगों के लिए परेशानी ख़त्म हो जाएगी पूरी तरीके से जो लोग एक लोकेशन पर लगवाते हैं लेकिन वो स्पेशली रेंट पे रहते हैं या उन्हें मूव करता रहना पड़ता है टाइम के साथ घर, तो वहाँ पे ये वायर वायर का झाड़ ख़त्म हो जाएगा, डिवाइस कहीं और भी लगा लिया जाएगा। लेकिन जियो ने बहुत लेट कर दिया क्योंकि उस टाइम डिमांड ज़्यादा थी, डिवाइस कम थे। अब डिवाइस ज़्यादा है, डिमांड कोलैप्स कर गई है Jio AirFiber में। तो वही चीज़ अब हमें फाइनली तौर पे बहुत बड़े लेवल पे देखने के लिए मिलती है। जियो आपके लिए मल्टीपल ऑफर, मल्टीपल ऑप्शन लेके आता चला जा रहा है, जिससे कि कम से कम लोग स्टेबल रहे, क्योंकि वही same condition Jio air fibre के साथ भी आना शुरू हो गई है जो कि जियो फाइबर के साथ आती थी। जैसे कि मैं भी झारखंड में रहता था एज अ सिविल इंजीनियर, तो हमें भी मूवमेंट करता रहना पड़ता था हर तीन या चार महीने में। तो एक ऐसा मूवमेंट था जहां मुश्किल से डेढ़ मीट डेढ़ किलोमीटर का मूवमेंट था, लेकिन जहां मैं पहले रहता था वहां फाइबर थी और जहां मैं मूव किया था वहां पे फाइबर नहीं थी। तो वहाँ पे पूरा ब्रॉडबैंड रिलोकेशन के लिए मतलब कम से कम मैं बात करूँ तो तीन सौ साढ़े तीन सौ मीटर फाइबर वाइबर सब कुछ बिछानी पड़ी। उसके लिए मुझे डेढ़ महीने वेट भी करना पड़ा, उसका रेंटल भी देना पड़ा। तो ऐसी कंडीशन बन जाती है कि उस कंडीशन में क्या करें जहाँ फाइबर नहीं है। लेकिन जिस तरीके से अब एयर फाइबर के लिए आया है तो वो परेशानी आपको मैक्सिमम इलाकों में देखने के लिए नहीं मिलेगी। लेकिन इस पर भी बहुत भारी टर्म्स एंड कंडीशन अप्लाई है, क्योंकि एटलीस्ट तब आप रीलोकेट करवा रहे हैं, मतलब आपने जहाँ इंस्टॉल करवाया है अब आप मूव कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पे 5G नेटवर्क होना नॉर्मल बात है कि होना चाहिए, तभी आप Jio AirFiber यूज़ कर पाएंगे। और हैवी कनेक्शन है तो फिर इनकी रिक्वायरमेंट भी चेंज होती रहती है as per device and speed connection, कि नॉर्मली आप थर्टी एम बी पी एस का कनेक्शन लगवा रहे हो, ये फोर जी बी स्पीड दे सकता है, तो वहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं रहती, क्योंकि तो फोर जी नेटवर्क पे भी आपको थर्टी एम बी पी एस speed मिल रही है, तो स्पेशलाइज आपको फाइव जी चाहिए तब भी, <laughs> तो वो कंडीशन है। लेकिन किस तरीके से आप इसे मूव कर सकते हैं और आपने जियो फाइबर या Jio AirFiber कनेक्शन ले रखा है तो अब आपको कैसे रिलोकेट करने का ऑप्शन मिलता है, ये ऑफिशियल तरीका है, क्योंकि अनऑफिशियल तरीके से हमने मल्टी स्टेट मल्टी सिटी सब कुछ ट्राई कर रखा है। इसी वीडियो के नीचे एयर फाइबर डिटेल आ रहा होगा, तो आप वहाँ पे जाएंगे तो आपको हमारी सारी वीडियो देखने के लिए मिल जाएंगी। सच में इस डिवाइस के अंदर क्या होता है, इंडोर डिवाइस के अंदर क्या होता है, मतलब सेटअप बॉक्स में क्या क्या चीज़ें हैं, एयरटेल की बात करें, जियो की, सब कुछ हमने खोल के देख रखी है। तो चलते हैं सीधे लाइव टाइम पे। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा रेगुलर अपडेट के लिए। एक चीज़ जरूर कहूँगा, क्योंकि यहाँ पे ना ये सिर्फ सिटी टू सिटी या लोकल टू लोकल मूवमेंट नहीं होगा, ये नेशनल वाइज मूवमेंट होगा, क्योंकि यहाँ पे कोई स्टेट भी मैटर नहीं करेगी क्योंकि जियो की जो सर्विस है वो आपको नेशनल वाइज देखने के लिए मिलती है, तो आप स्टेट टू स्टेट भी मूव करेंगे। एक बार हम भी डाल के देख लेंगे कौन सा उखेड़ के कल ही ले जाएंगे, वो हम बाद में कैंसिल कर देंगे। बट चलते हैं सीधे लाइव डेमो पे। तो लेफ्ट हैंड साइड में आप मोबाइल स्क्रीन देख रहे हैं, यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, माई जियो एप्लीकेशन खोलनी है, उसमें फाइबर सेक्शन में जाना है तो आपको एयर फाइबर और फाइबर दोनों ही देखने के लिए मिल जाएगा, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हिडन करना पड़ती है तो लॉन्ग होता। तो यहाँ पे मैं डायरेक्टली आपको प्रेजेंट कर रहा हूँ। जो मेरा Jio AirFiber लगा हुआ है वो पाँच सौ निन्यानवे रुपये का कनेक्शन है, जो नॉर्मली सात सौ छः रुपये बयासी पैसे पे करने होते हैं। एक बहुत इंटरेस्टेड वीडियो बहुत जल्दी आपको मिलने वाली है, क्यों नहीं लगवाना चाहिए इसे, अभी मैं जल्दी पोल खोलने वाला हूँ आने वाली वीडियो में। लेकिन यहाँ पे हम जैसे ही नीचे जाते हैं मेरे सब्सक्रिप्शन दिखाई दे जाते हैं आपको। और सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे बुक अपॉइंटमेंट आता है ऑप्शन कि कहाँ पे मूव करना है, मतलब कहाँ पे लगा हुआ है, कहाँ से मूव करना है, ये सारी चीज़ें। जैसे ही आप इसे पे क्लिक करते हैं तो वहाँ पे आपको एक प्रॉपर ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। ये मेरी मतलब अभी बात की जाए तो रिलोकेट डिटेल्स, मतलब यहाँ पे मुझे मैनुअली ऐड करनी पड़ेगी या मुझे डालना है, जैसे कि पिन कोड हो गया, बिल्डिंग कोड हो गया, और आगे जैसे कि मैं यहाँ पे बात करूँ तो दिल्ली का कोई पिन कोड डाल लेते हैं, शायद मिल जाए। यस मिल गया, ये मुझे मालूम था। सागरपुर कुछ मिलेगा नहीं है। मेन रोड आ गया, ये मतलब मैंने ऐसे अंदाजे से डाला था, सही है। और यहाँ पे ये आ रहा है तो हमने कर दिया है। हाउस नंबर दो डाल सकते हैं और प्रोसीड कर देते हैं आगे, क्योंकि ये मेरी मेन लोकेशन तो मालूम है। तो यहाँ पे great news, Jio air fibre available at your location, connection along with new router and S T V. और फिर आपके पुराने एड्रेस से जो सामान है वो रिसीव कर लिया जाएगा, जो पुराने डिवाइस हैं जो आपकी लोकेशन पे वो नया लगाया जाएगा, जो बैलेंस आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा, ये कुछ इस तरीके से है। तो बैलेंस है जो आपका वाउचर और न्यू कनेक्शन है वो किस तरीके से मर्ज होगा एक वो भी है। और booking amount will be adjust in installation. अब वो बात अलग है कि अब मुझे न्यू कनेक्शन का पूरा अमाउंट पे करना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पे मतलब पूरा बुक करता हूँ Jio AirFiber, तो मुझे पूरी ही पेमेंट करनी पड़ेगी। मतलब यहाँ पे जो ऑप्शन आया है वो हज़ार रुपये का, मतलब यहाँ पे ना बस डिवाइस की कॉस्ट बच गई है, इंस्टॉलेशन जो है मतलब जो आप बुकिंग चार्ज है वो इंस्टॉलेशन में लगा देंगे हज़ार रुपये। बात करी जाए तो आपका किस तरीके से बेनिफिट है, क्योंकि अब मैं एक्चुअली समझ गया हूँ क्योंकि मुझे लाइव दिखाना था। सबसे पहले इसी पे वापस आते हैं क्योंकि यहीं से स्टार्ट किया था तो वीडियो थोड़ी लंबी ज़्यादा है, लेकिन आपको पूरी फुल डिटेल बता दूं। जैसे कि आपने रिलोकेट करा है, सिटी टू सिटी कर रहे हैं तो तो कोई बात नहीं है। जैसे कि मैंने यहाँ से स्टेट मूव कर दिया था, मतलब मैं यूपी में रहता हूँ, मैंने दिल्ली में मूव करा, उधर की मतलब कहीं की लोकेशन डाली और वहाँ की लोकेशन के बाद क्या हुआ, जो डिवाइस मेरे घर इस टाइम करंट लोकेशन में यूपी में लगा है तो वो जियो की टीम आएगी, ले जाएगी वो खेड़ के। फिर दिल्ली में मैं जिस लोकेशन पे लाऊंगा अकाउंट वो रहेगा, सारी इन्फॉर्मेशन वो रहेगी, कुछ नया नहीं करना, लेकिन मुझे कनेक्शन बुक करना पड़ेगा, हज़ार रुपये देने पड़ेंगे इंस्टॉलेशन, इंस्टॉलेशन चार्ज फ्री नहीं रहेगा। और वहाँ पर जो भी मिलेगा आपको वो नया डिवाइस मिलेगा एज़ पर पॉलिसी के हिसाब से, लेकिन वो मुझे लगता है कि वहाँ से भी कोई निकाल रखा होगा तो पुराना डिवाइस लगा के चले जाएंगे एज़ पर पॉलिसी के हिसाब से। तो यहाँ पे बात करी जाए तो आपका एक पूरा नया डिवाइस, पूरा इंस्टॉलेशन होगा, लेकिन जो आपका अकाउंट है, नंबर है, वो चेंज नहीं होगा, वो सब कुछ रहेगा। जैसे कि वाउचर है, बैलेंस है, वो रहेगा, लेकिन जो नया कनेक्शन के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वो आपके इंस्टॉलेशन में जो हज़ार रुपये पे करने वाले हैं वो आपके इंस्टॉलेशन में मतलब मर्ज हो जाएगा। आपको कोई रुपया जो हज़ार रुपये है वो रिफ़ंड नहीं मिलेगा, जो आपका एग्जिस्टेड बैलेंस चल रहा है मतलब पुराने पे वही कंटिन्यू रहेगा। तो इस तरीके से है, लेकिन ये है कि एटलीस्ट हज़ार रुपये खर्च हो रहे हैं तो आपको पूरा फुल अमाउंट पे करने की ज़रूरत नहीं, हज़ार रुपये में ही आपका उल्टा बदली हो जा रही है। तो इस तरीके से है। बाकी तब आप बुक कर रहे हैं तो बाकी पूरी इन्फॉर्मेशन उस टाइम ले लें, क्योंकि कभी-कभी ऐसा भी होता है टाइम के साथ चीज़ें चेंज या बदल जाती है। ये वीडियो आपको अच्छे लगे रेगुलर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।